So hey guys welcome back to the channel. तो यार आज LAST DATE है TEKKEN 8 के क्लोज्ड नेटवर्क टेस्ट के REGISTRATION के लिए। 27 जून को यार इसका REGISTRATION खत्म होने वाला है। तो क्लोज्ड नेटवर्क टेस्ट का जो पहला सेशन है वो प्ले स्टेशन 5 एक्सक्लूसिव होगा, सिर्फ प्ले स्टेशन वालों को इसका एक्सेस मिलेगा। जैसा कि आपको पता है प्ले स्टेशन वालों को तो हमेशा स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता ही है, जो कि इसका जो पहला सेशन होगा वो 21 जुलाई से 24 जुलाई तक चलेगा। इसके साथ इसका सेकंड सेशन जो होगा वो 28 जुलाई से लेके 31 जुलाई तक चलेगा। यहाँ पर प्ले स्टेशन 5 तो होगा ही, साथ में एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स और स्टीम यानी कि पीसी भी होगा। सो प्ले स्टेशन 5 दोनों सेशन में यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि दोनों सेशन में अवेलेबल होगा प्ले स्टेशन वालों के लिए। तो इसका जो पर्पस है क्लोज्ड नेटवर्क टेस्ट का वो है इसके नेटवर्क को टेस्ट करना TEKKEN 8 के, कि प्ले ऑनलाइन प्ले कैसा है इसका। इसी के साथ ही गेम प्ले को भी टेस्ट करना है इसका कि इसके गेम प्ले मैकेनिक्स ढंग से चल रहे हैं कि नहीं, सब ठीक है कि नहीं। मेरे हिसाब से काफ़ी सही मूव है ये, क्योंकि यार गेम से पहले ही, लॉन्च से पहले इनको पता चल जाएगा गेम में क्या कमी है, कमी है भी कि नहीं है। और इसके साथ ही जो जो पार्टिसिपेट करेंगे क्लोज्ड नेटवर्क टेस्ट में, उनको पार्टिसिपेशन के बाद एक ईमेल पे सर्वे भेजा जाएगा, जिस सर्वे पे वो रिस्पॉन्ड करेंगे और उससे डाटा कलेक्ट करके ये टेकन वाले उन उस डाटा को प्रोसेस करके ये देखेंगे कि किस चीज़ से प्लेयर्स खुश हैं, किस चीज़ से खुश नहीं हैं और क्या चेंजेस चाहिए उनको। वो तो आपको क्वेश्चंस में पता चल ही जाएगा जब सर्वे आएगा। सो, ये देख ये काफ़ी ये देख के मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी मूव है, काफ़ी अच्छा मूव है TEKKEN 8 को और बेटर करने का। लॉन्च से पहले पहले वो काफ़ी चेंजेस कर पाएंगे TEKKEN 8 में, अगर उसमें कोई कमी है तो वो पहले ही उन्हें पता चल जाएगी। तो यार TEKKEN 8 में आपको रैंक्ड मैच खेलने को मिलेंगे अप टू 10 रैंक्स, 10 रैंक तक आप रैंक्ड मैचेस खेल पाओगे, जो कि क्रॉस प्लेटफॉर्म मैचिंग को भी सपोर्ट करेगा। तो यार प्लेयर ढूंढने में तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। जैसे कि आपको पता है यार TEKKEN 7 में बहुत दिक्कत होती है, प्लेयर बड़े बहुत देर में मिलते हैं हमको प्लेयर्स। तो क्योंकि क्रॉस प्लेटफॉर्म मैचिंग है तो काफ़ी जल्दी जल्दी मैचिंग होगी, क्योंकि सारे प्लेटफॉर्म के प्लेयर्स एक दूसरे के साथ मैच होंगे। नाउ गेम प्ले के चेंजेस देखते हैं इसमें। अल्फ़ा, जब ये अल्फ़ा वर्जन आया था, इसका अल्फ़ा टेस्ट आया था TEKKEN 8 का, तो उससे जो फीडबैक मिला टेकन वालों को, उन्होंने इसमें कुछ चेंजेस किए। तो सबसे पहले हीट एनर्जी को रिमूव कर दिया गया। हीट एनर्जी शायद जो हेल्थ बार के नीचे 8 के साइन में थी वो थी, उसको उन्होंने रिमूव कर दिया है। शायद वो प्लेयर्स को कॉम्प्लिकेटेड लग रही थी। इसी के साथ ही जो अपर लिमिट यानी कि हीट एक्टिवेशन टाइम जो है वो डिफ़र करेगा कैसे हीट आपने एक्टिवेट किया है, आप किस वे में हीट को एक्टिवेट करोगे उस हिसाब से आपका हीट एक्टिवेशन टाइम लिमिट करेगा। नाउ हीट स्मैश को एक स्टैंडर्डाइज कर दिया गया है सारे कैरेक्टर्स के लिए। मेरे हिसाब से हीट स्मैश को भी इन्होंने एक सिंपल कमांड, स्टैंडर्डाइज कमांड दे दी गई है। जैसे कि रेज आर्ट है TEKKEN 8 में, सबके लिए सेम इनपुट है, सारे कैरेक्टर्स के लिए एक ही इनपुट है। शायद डाउन फॉरवर्ड 1 2 है, मुझे आई कैंट रिकॉल, मुझे याद नहीं है, बट सबके लिए सेम ही है। मेरे हिसाब से हीट स्मैश को भी इन्होंने ऐसे कर दिया और मेरे हिसाब से ठीक है, न्यू न्यू कमर्स के लिए तो काफ़ी बढ़िया है।
अब देखते हैं यार इसमें 16 प्लेबल कैरेक्टर्स हैं। तो पहला है आपका काजुया, तो भाई मैं तो काजुया से खेलने वाला हूँ काफ़ी। काजुया और जिन आ, मेरे मेन, और फिर किंग है, जून है, पॉल है, लॉ है, जैक एट है, लार्स है, शायू, नीना, लेरॉय, आस्का, लिली, होरैंग, ब्रायन एंड क्लाउडियो सेराफिनो। तो यार जितने कैरेक्टर, जिन जिन का कैरेक्टर ट्रेलर लॉन्च हो चुका है क्लाउडियो को छोड़ के, वो है इसमें। और मेरे हिसाब से यार, मेरे हिसाब से क्या मुझे लगता है कि क्लोज नेटवर्क टेस्ट के रिलीज़ होने से पहले क्लाउडियो का ट्रेलर आ जाएगा। So be ready for it. Now अब देखते हैं इसमें फाइव प्लेबल स्टेजेस। इसमें जो स्टेज है जो प्लेबल हैं, जो जो आपको मिलेंगे इसमें, वो है पहले अर्बन स्क्वायर। ये यार काफ़ी आई कैंडी स्टेज है, पर्सनली मेरा फेवरेट रहा है अब तक तो। और ये याकुशिमा, ये भी यार बहुत ब्यूटीफुल है। मुझे ऐसे आउटसाइड वाली स्टेज काफ़ी बढ़िया लगता है जो नेचर में होते हैं, ये बहुत ब्यूटीफुल है। इसके साथ ही रेबल हैंगर नाम है शायद इसका स्टेज का, ये भी काफ़ी ठीक है। और ये सैंक्टम, सैंक्टम भी काफ़ी बढ़िया स्टेज है। स्टेजेस तो सारे बढ़िया हैं, बट मेरे फेवरेट वो दोनों हैं, आ, क्या नाम था उनका, अर्बन स्क्वायर और याकुशिमा। तो एक आपको ये मिलेगा सैंक्टम, और लास्ट स्टेज है इसका ये अरीना वाला, ये भी काफ़ी बढ़िया है, फ्लैशी है। अरीना स्टेज तो होता ही है, tekken 7 में भी बढ़िया था अरीना स्टेज। ना अब बात करते हैं यार इसमें REGISTRATION पीरियड जो आपको पता ही है सत्ताईस तारीख, यानी कि आज LAST DATE है, डेट है। और शेड्यूल प्ले स्टेशन फाइव जो कि मैंने पहले बता दिया है कब कब है, दो सेशन हो गए इसके। प्लेटफॉर्म्स, तीन प्लेटफॉर्म्स है इसमें, रीजन्स वगैरह एशिया, यूरोप और अमेरिका होगा इसका। सपोर्टेड लैंग्वेजेस, पार्टिसिपेशन कंडीशन, तो आपके पास एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन होना चाहिए, PlayStation five, Xbox series X या फिर पीसी होना चाहिए जो, और आपकी एज सिक्सटीन से ऊपर होनी चाहिए, और जो आपके पीसी के स्पेक्स होने चाहिए वो ये होने चाहिए। विंडोज़ टेन सिक्सटी फोर बिट, मेरे हिसाब से यार इसके जो मिनिमम स्पेक्स हैं काफ़ी सही हैं। मिनिमम ओ एस होना चाहिए आपको sixty four bit, processor A M D Ryzen five twenty six hundred या फिर Intel core i five sixty six hundred. Memory आपकी होनी चाहिए eight G B RAM, graphics आपके होने चाहिए GeForce G T X nine seventy या फिर A M D Radeon R X four seventy, जो कि काफ़ी मेरे हिसाब से काफ़ी लो स्पेक्स हैं। मतलब आप रन कर पाओगे, अब ठीक ठाक आपके पास लो एंड पीसी भी है तो आप कर पाओगे इसको रन। आ, मेरे हिसाब से यार अगर आपके पास इन सबसे भी थोड़ा कम है पीसी स्पेक्स में तो आप स्टिल जा सकते हो नेटवर्क टेस्ट के लिए। मेरे हिसाब से प्लेबल एफपीएस तो आपको मिल ही जाएगा। Direct X version 12, network broadband connection, storage बीस जी बी आपको हार्ड डिस्क में स्पे, स्पेस होना चाहिए, साउंड कार्ड डायरेक्ट एक्स या फिर on board chipset, graphics setting ये रहे आपको, एफ पी एस स्टेबल और सिक्सटी और मोर। टेकन के गेम सिक्सटी एफ पी एस पे लॉक्ड होते हैं और यहाँ पे लिखा और मोर, तो यार काफ़ी मज़ा आएगा।
टेकन को सिक्सटी एफ पी एस पे ज़्यादा मैं खेलने में उम्मीद करता हूँ कि यार मेरे पीसी में चल जाए, क्योंकि मेरे पीसी में आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी है सिक्स जी बी वी रैम के साथ, तो यार चलना तो चाहिए। आई सेवन इलेवन जनरेशन भी है, तो आई होप कि काफ़ी अच्छा चले। रिकमेंडेड रिकमेंडेड भी इसके ठीक ठाक ही हैं, ज़्यादा नहीं है कुछ। आ, आपको आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी चाहिए इसके लिए, या फिर रेडियन आर एक्स वेगा सिक्सटी फोर। और इसी के साथ ही रैम आपको चाहिए सोलह जी बी और Intel core i seven seventy seven K seven seven zero zero K. So ये मेरे हिसाब से ज़्यादा नहीं है, सेवन्थ जनरेशन कहते हैं ना इसको शायद इंटेल कोर की, तो ज़्यादा नहीं है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। स्ट्रीमिंग कंडीशन, आप स्ट्रीमिंग तो कर ही पाओगे मेरे हिसाब से। Selected close network test participation, तो सिलेक्शन कैसे होगा देखते हैं इसका। ये क्लोज नेटवर्क टेस्ट आप, ये एक आ, मेरे हिसाब से रैंडम ड्राइंग होगी इसकी, और अगर एक्सीड कर जाएगा, मैंने पढ़ा था अगर एक्सीड कर जाएगा पार्टिसिपेशन, मेरे हिसाब से सेवेंटी थाउजेंड के करीब है, आ, इसमें सेवेंटी थाउजेंड के लोगों को चूज़ करेंगे, उस सत्तर हज़ार के करीब लोगों को, लेकिन अगर उसको एक्सीड कर दिया जाएगा तो शायद आ, ये लोग फिर लॉटरी करेंगे, जिसका नाम आ जाएगा उसको ईमेल कर देंगे। और इसके साथ ही शायद फ्यूचर में ये मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स को बढ़ा सकते हैं, और इसके रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ होगी वो हमें पता चल जाएगी आगे जाके। विनर अनाउंसमेंट डेट तो ये प्ले स्टेशन फाइव वालों को पता चल जाएगा उन्नीस जुलाई को, और एक्सबॉक्स और एक्सबॉक्स और पीसी वालों को छब्बीस जुलाई को पता चल जाएगा कि वो सिलेक्टेड है कि नहीं है क्लोज्ड नेटवर्क टेस्ट के लिए। और बाकी फर्दर अनाउंसमेंट तो होती रहेंगी इसकी। सो यार आपको करना कुछ नहीं है, मैं आपको एक लिंक देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में भी आपको उस लिंक पे क्लिक करना है। देखिए यार अमेरिका के लिए अलग लिंक है, एशिया के लिए अलग लिंक है और यूरोप के लिए अलग लिंक है। तो जो मैं लिंक दे रहा हूँ आपको, आप उसी पे क्लिक करना है आपको। तो आपके पास ये एक पेज खुलेगा, आपको हल्का सा स्क्रॉल डाउन करना है और ये अप्लाई फ्रॉम here इस पर क्लिक करना है। नाउ जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आएगा आपके पास, आपको बस यहाँ पर क्लिक करना है apply for close network test. यहाँ पर यहाँ पर आपको अपना प्लेटफॉर्म चूज़ करना है, जैसे कि मेरा स्टीम पे खेलूँगा मैं, मतलब पीसी। ईमेल एड्रेस डालना है आपको, यहाँ पर अपना रीजन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे इंडिया नहीं लिखा हुआ तो आपको अदर पे क्लिक करना है। और आपने tekken 7 में आपकी हाईएस्ट रैंक क्या रही है वो आपको सिलेक्ट करनी है यहाँ पे। और क्या आपने अल्फ़ा क्लोज अल्फ़ा टेस्ट में पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन किया है तो आप देख सकते हो, अगर आपने किया है तो आप यस कर दो, नहीं किया तो नो कर दो। मैंने तो नहीं किया है तो मैं नो ही करूँगा। मैंने इसका REGISTRATION कर दिया दो दो ईमेल आईडी से। सो इसके बाद जब आप REGISTRATION कंप्लीट कर दोगे तो आपके पास ये वाला पेज खुलेगा और यू आर डन हेयर. आपके पास मेल आ जाएगा अगर आप, आप एलिजिबल हो क्लोज नेटवर्क टेस्ट के लिए, अगर आपको सिलेक्ट कर दिया गया है। सो गाइस यार जब आप खेल लोगे तो आपके पास एक सर्वे आएगा जिसका आपको आंसर करना है और वो इनको हेल्प करेगा TEKKEN 8 को और डेवलप करने में, तो आप कंट्रीब्यूट कर पाओगे TEKKEN 8 को और अच्छा बनाने में। तो यार मेरे हिसाब से आपको कर लेना चाहिए। अगर आपका थोड़ा सा भी स्पेक्स ऊपर नीचे है तो भी आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे हिसाब से प्लेबल एफपीएस तो मिल ही सकते हैं, रेजोल्यूशन वगैरह कम करने पे हो सकता है आपको सही सही एफपीएस मिल जाए। तो यार यही है, देखो कोई इसमें कॉस्ट वॉस्ट तो लगनी नहीं है, एकदम एब्सोल्युटली फ्री है। तो आप फ्री में रजिस्टर करो, आपको TEKKEN 8 फ्री में खेलने को मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। So guys thanks for watching, यही बताना था आपको इस वीडियो में। आज LAST DATE है, अगर मन कर रहा है तो आप रजिस्टर कर सकते हो। अगर आपका थोड़ा बहुत भी पीसी क्लोज्ड है इन मिनिमम स्पेक्स के तो मेरे हिसाब से रजिस्टर कर लो।